नमस्ते विद्यार्थियों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम सातवीं कक्षा के नागरिक शास्त्र विषय का अध्ययन कर रहे हैं और अभी आपके समक्ष है आपका पाठ संख्या दो, जिसका नाम है लोकतांत्रिक प्रतिनिधित्व के आधार। तो विद्यार्थियों, इस चैप्टर संख्या दो के हम प्रश्नोत्तरों को हल करेंगे। तो विद्यार्थियों, सबसे पहले देखिए स्क्रीन पे आपके समक्ष कुछ फिल इन द ब्लैंक्स यानी कि रिक्त स्थानों की पूर्ति वाले सवाल हैं। सवाल संख्या एक है विद्यार्थियों, खाली स्थान है और वहां लिखा हुआ है कितने वर्ष की उम्र का प्रत्येक भारतीय वोट डालने का अधिकारी है। विद्यार्थियों, उत्तर भी सामने है आपका, इसका उत्तर है 18 वर्ष। दूसरा है विद्यार्थियों, लोकसभा के लिए प्रत्येक कितने वर्ष में चुनाव होते हैं? इसका उत्तर है विद्यार्थियों पांच वर्ष। आगे है विद्यार्थियों, चुनाव क्षेत्रों का परिसीन परिसीमन कौन करता है? इसका उत्तर है विद्यार्थियों चुनाव आयोग यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। आगे है विद्यार्थियों, कांग्रेस की स्थापना यानी कि कांग्रेस पार्टी की स्थापना कब हुई थी? इसका उत्तर है विद्यार्थियों अठारह सौ पचासी। अब आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, पांचवा सवाल है, भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी है। क्या पार्टी है? राष्ट्रीय पार्टी है या जिसको हम कहते हैं कि वो नेशनल लेवल की पार्टी है। आगे विद्यार्थियों, झारखंड मुक्ति मोर्चा कहाँ यानी कि किस राज्य में राज्य स्तरीय पार्टी है? तो इसका उत्तर है विद्यार्थियों झारखंड। यहाँ तक आप समझे। अब हम जो फिल इन द ब्लैंक्स में जो सवाल थे उनको थोड़ा मैं क्लियर करने का मैं प्रयास करता हूँ। आपके समक्ष जो पहला सवाल था कि कितने वर्ष की उम्र का प्रत्येक भारतीय वोट डालने का अधिकारी है, तो विद्यार्थियों हमारे देश में 18 वर्ष जो है वो निर्धारित किया गया सन 1988 में। उसके पहले हमारे देश में जो वोट डालने की उम्र थी वो 21 वर्ष थी, है ना। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देखिए, राज्य के नागरिकों को देश के संविधान के द्वारा प्रदत्त सरकार चलाने के हेतु अपने प्रतिनिधि निर्वाचित करने के अधिकार को हम लोग मताधिकार कहते हैं, है ना। जो वोट डालने का अधिकार है उसको हम क्या कहते हैं? मताधिकार। और एक चीज़ जो आपकी जानकारी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, 26 जनवरी 1950 के नए संविधान के लागू होने के पहले भारत में जो संविधान लागू था यानी जिसका नाम था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसके अनुसार पूरे देश की लगभग 13% जनता को मताधिकार प्राप्त था। इसका मतलब आज़ादी के पहले सभी लोग नागरिक नहीं हुआ करते थे, लेकिन आज क्या है विद्यार्थियों? आज ऐसा है कि हर व्यक्ति वो जो कि 18 वर्ष की उम्र का होगा वो भारत का नागरिक होगा। हाँ, इसमें कुछ शर्तें भी हैं, जैसे कि वो पागल ना हो, दिवालिया ना हो, और भी कुछ शर्तें हैं। तो उन शर्तों के अधीन 18 वर्ष का प्रत्येक व्यक्ति भारत का नागरिक हो सकता है। विद्यार्थियों, दूसरे सवाल में मैंने आपको बताया था कि लोकसभा के लिए प्रत्येक पाँच वर्ष में चुनाव होते हैं। अब आप स्क्रीन पे देखिए, भारत में लोकसभा के चुनाव यानी कि इलेक्शन प्रत्येक पाँच वर्ष में होते हैं, लेकिन कई बार मध्यावधि चुनाव यानी मिड टर्म पोल या अन्य कारणों से पाँच वर्ष से पहले भी लोकसभा के चुनाव हुए हैं और हो भी सकते हैं। विद्यार्थियों, आप देखिए, पहला हमारा लोकसभा का चुनाव है उन्नीस सौ बावन, उसके बाद है उन्नीस सौ सत्तावन यानी कि पाँच साल के बाद, फिर उन्नीस सौ बासठ यानी पाँच साल के बाद, फिर उन्नीस सौ सड़सठ यानी पाँच साल के बाद, फिर देखिए विद्यार्थियों उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ चौरासी पचासी, उन्नीस सौ नवासी, नवासी के ठीक दो साल के बाद विद्यार्थियों देखिए है उन्नीस सौ इक्यानवे। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि उन्नीस सौ नवासी में जो लोकसभा का गठन हुआ वो पाँच साल तक काम नहीं कर सकी। आगे देखिए विद्यार्थियों उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे यानी जल्दी जल्दी तीन बार। इसके बाद विद्यार्थियों 2004, 2009, 2014 और अंतिम हुआ चुनाव 2019 में। तो अब तक जिन जिन वर्षों में लोकसभा के चुनाव हुए हैं, इस सूची को देखने से मालूम पड़ता है कि हमेशा पाँच साल में ही लोकसभा के चुनाव नहीं हुए हैं। समझे होंगे विद्यार्थियों? तीसरा सवाल था विद्यार्थियों कि चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन कौन करता है? तो इसका उत्तर है विद्यार्थियों, भारत में चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन यानी कि डीलिमिटेशन का काम election commission of India, Bharat चुनाव आयोग करती है। विद्यार्थियों, आप लोग सोच रहे होंगे परिसीमन क्या चीज होता है। किसी लोकसभा क्षेत्र या जो विधानसभा का जो क्षेत्र होता है राज्यों में, तो उस, उस, उसके क्षेत्र में विस्तार करना, उसके क्षेत्र को छोटा करना, उसको बड़ा करना, किसी क्षेत्र विशेष को उसमें शामिल करना, किसी क्षेत्र विशेष को दूसरे लोकसभा क्षेत्र या दूसरे विधानसभा क्षेत्र में शामिल करना, ये सब होता है डीलिमिटेशन यानी कि परिसीमन। ऐसा क्यों होता है विद्यार्थियों? ऐसा इसलिए होता है कि कहीं की जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो जाती है तो वहाँ एक लोकसभा के सदस्य से काम नहीं चलेगा, हो सकता है उस क्षेत्र को तोड़ना होगा, तोड़ के दो लोकसभा क्षेत्र बनाया जा सकता है, या उस उस क्षेत्र का, उस लोकसभा क्षेत्र का कुछ हिस्सा दूसरे अपने बगल का जो लोकसभा क्षेत्र है उसमें शामिल किया जा सकता है। तो समझ गए विद्यार्थियों?
और यहाँ पे आप देख सकते हैं निर्वाचन सदन, निर्वाचन आयोग, भारत निर्वाचन आयोग का लोगो भी है आपके सामने, है ना। और अब आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल था विद्यार्थियों की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? इसका उत्तर है अठारह सौ पचासी। और ये कहाँ हुई थी तो बता देता हूँ कि वह स्थान था गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय मुंबई में। ठीक है, इसके प्रथम अधिवेशन में जो सदस्यों की उपस्थिति थी वो बहत्तर थी। यहाँ आप एक फोटो भी देख सकते हैं जो अठारह सौ पचासी का फोटो है। विद्यार्थियों, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी तो इसके संस्थापक महासचिव थे ए ओ ह्यूम, जिनका पूरा नाम था एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, और अध्यक्ष बने थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। ठीक है विद्यार्थियों, इसके बाद अगला सवाल है कि भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी है, कैसी पार्टी है? तो वहाँ हमने लिखा है कि राष्ट्रीय पार्टी है, है ना। तो राष्ट्रीय पार्टी किसको कहेंगे? तो उसकी शर्तें मैंने यहाँ लिख दी हैं, थोड़ा ध्यान से देखिएगा विद्यार्थियों। राष्ट्रीय दल होने की कौन-कौन सी शर्तें हैं? पहली शर्त यह है कि राष्ट्रीय पार्टी के द्वारा लोकसभा के कुल सीटों की दो प्रतिशत सीट कम से कम तीन विभिन्न राज्यों में हासिल की गई हो। यानी लोकसभा की कुल जो सीटें हैं 545, उसका जो दो प्रतिशत सीट है वो कम से कम तीन विभिन्न राज्यों से हासिल किया गया हो, सिर्फ एक राज्य से नहीं। ठीक है, तीन अलग-अलग राज्यों से। और दूसरी शर्त है विद्यार्थियों, दूसरी शर्त यह है कि लोकसभा या विधानसभा के चुनाव में चार राज्यों में उसे छः प्रतिशत वोट मिलने चाहिए तथा साथ ही लोकसभा की चार सीटें भी होनी चाहिए। विद्यार्थियों, आप सूक्ष्म में जाएंगे तो आगे चल करके जो उच्चतर कक्षाओं में बहुत सारी जानकारियां आपको मिलेगी। आगे विद्यार्थियों की झारखंड मुक्ति मोर्चा किस राज्य में एक राज्य स्तरीय पार्टी है? तो मैंने बताया था झारखंड राज्य में। यहाँ पे आप देख सकते हैं झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी कि जेएमएम झारखंड राज्य में एक राज्य स्तरीय पार्टी है। आप यहाँ पे झारखंड मुक्ति मोर्चा का जो है वो सिंबल भी देख सकते हैं, है ना। अब विद्यार्थियों हम लोग आगे बढ़ते हैं और उन सवालों को देखते हैं जिसमें हमें कुछ लिखना है, है ना। तो इसमें है वयस्क मताधिकार से आप क्या समझते हैं, यानी कि वयस्क मताधिकार क्या है। तो इसका उत्तर हमने लिखा है विद्यार्थियों, और बाद में आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा और अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिएगा। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 325 और 326 के अंतर्गत वयस्क मताधिकार यानी कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का उल्लेख है। देश का प्रत्येक वयस्क नागरिक जो कि 18 साल से ऊपर का हो, उसे धर्म, जाति, वर्ण, संप्रदाय अथवा लिंग, भाषा इत्यादि के भेदभाव के बिना वोट डालने का अधिकार प्रदान किया गया है।
लोकतंत्र के पक्षधर यह मानते हैं कि वयस्क मताधिकार या सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार एक नैसर्गिक अधिकार है। तो निश्चित रूप से विद्यार्थियों, आप लोगों ने वयस्क मताधिकार को समझ लिया होगा। अब अगला सवाल है विद्यार्थियों, निर्वाचन आयोग के किन्हीं चार कार्यों को लिखिए। यानी कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसके कौन-कौन से चार कार्य हैं। कार्य तो और भी हैं, लेकिन हमें सिर्फ चार कार्य ही लिखने हैं। तो विद्यार्थियों देखिए, निर्वाचन आयोग के चार प्रमुख कार्य निम्नलिखित हैं। पहला, चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन, यानी कि डीलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज। ठीक है, चुनाव क्षेत्रों के परिसीमन के बारे में अभी अभी मैंने आपको बताया विद्यार्थियों। अगला है मतदाता सूची तैयार करना, यानी वोटर लिस्ट तैयार करना। वोटर लिस्ट तैयार करने में क्या होता है, नए लोगों को शामिल किया जाता है, पुराने ऐसे लोग जो मृत हैं उनको हटा दिया जाता है, या कोई ऐसा व्यक्ति जो दूसरे लोकसभा विधानसभा क्षेत्र में चला गया हो तो उसका नाम भी वहाँ से हटा दिया जाता है। पूरी सावधानी से ये लिस्ट बनती है और ये लिस्ट जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का एक दायित्व है, एक कार्य है। ठीक है, आगे है विद्यार्थियों, विभिन्न राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना। माने कौन सा दल जो है वो राष्ट्रीय स्तर का होगा, कौन राज्य स्तर का होगा, या और भी बहुत सारी पार्टियाँ हैं, तो उनको मान्यता प्रदान करने का काम कौन करता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। आगे विद्यार्थियों, चुनाव आचार संहिता तैयार करना और चुनाव में उसे लागू करना। जो है ना, चुनाव के समय बहुत सारे हम लोगों को नियमों का पालन करना पड़ता है विद्यार्थियों। तो बहुत सारे ऐसे नियम हैं जिनका हमें पालन करना पड़ता है, है ना। उस समय जो है बहुत सारे ऐसे नियम हैं जो आम समय में लागू नहीं रहते हैं, लेकिन जब चुनाव आ जाते हैं, जब इलेक्शन का समय आ जाता है तो अधिसूचना जारी हो जाती है, उसी समय से आचार संहिता लागू हो जाता है। तो आचार संहिता को तैयार करना, उसे लागू करवाने का काम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का है। समझे होंगे विद्यार्थियों। अब अगला सवाल है, भारत में इस समय राष्ट्रीय पार्टी यानी नेशनल पार्टी का दर्जा किन-किन दलों को प्राप्त है? तो भारत में इस समय कुल आठ दलों को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त है। पहला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, दूसरा है भारतीय जनता पार्टी, तीसरा है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, चौथा है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी, पांचवा है बहुजन समाज पार्टी, छठा है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, सातवां है अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस और आठवां है नेशनल पीपुल्स पार्टी।
विद्यार्थियों, आपके पाठ्यपुस्तक में सिर्फ सात का उल्लेख है, लेकिन अभी वर्तमान जो अपडेट है उसके अनुसार नेशनल पीपुल्स पार्टी, जिसकी स्थापना 2013 में हुई थी, वो भी अब नेशनल पार्टी यानी राष्ट्रीय पार्टी है। विद्यार्थियों, यहाँ पे आओ, एक चीज़ आपके लिए मैंने तैयार किया है क्या कि प्रत्येक पार्टी का जो सिंबल है, जैसे कि देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का हाथ है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का जो है कमल का फूल है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का जो है एक हंसिया है और अनाज है, है ना, फसल है, और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी का हंसुआ और हथौड़ा है, बहुजन समाज पार्टी का सिंबल हाथी है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का तिरंगे के बीच एक घड़ी है, अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस का तिरंगे के अंदर एक छोटा सा पौधा है जिसमें कुछ पत्तियाँ हैं, और नेशनल पीपुल्स पार्टी का भी आप लोगों देख सकते हैं, यहाँ स्क्रीन पे है। तो ठीक है विद्यार्थियों, आप समझ गए होंगे कि कौन-कौन सी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है। अब हम आगे बढ़ते हैं। झारखंड में राज्य स्तरीय पार्टियां कौन-कौन हैं? तो झारखंड में चार पार्टियां जो हैं वो राज्य स्तरीय पार्टी हैं। ध्यान दीजिएगा, अभी अभी हमने नेशनल पार्टी की बात की थी, अब हम बात कर रहे हैं राज्य स्तरीय पार्टी, है ना। तो इसमें पहला है ऑल झारखंड स्टूडेंट्स यूनियन, जिसको हम आजसू कहते हैं, जिसका कि जो सिंबल है वो केला है, यहाँ आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। दूसरा विद्यार्थियों, झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी कि जेएमएम, जिसका चुनाव चिन्ह क्या है, तीर धनुष है। इसके बाद है झारखंड विकास मोर्चा प्रजातांत्रिक, जिसका चुनाव चिन्ह कंघी है। और उसके बाद है विद्यार्थियों राष्ट्रीय जनता जल दल यानी कि आरजेडी, उसका चुनाव चिन्ह क्या है, एक लालटेन है। आप समझ गए होंगे विद्यार्थियों। अब फिर आगे बढ़ते हैं। किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल होने के लिए आवश्यक किन्हीं दो शर्तों को लिखिए। इसकी चर्चा मैं कर चुका हूं विद्यार्थियों, लेकिन पुनः मैं आपको बताता हूं कि कौन-कौन सी शर्तें होगी तो कोई दल जो है वो राष्ट्रीय दल कहलाएगा। तो इसमें देखिए, किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल यानी कि नेशनल पार्टी होने के लिए निम्न शर्तों में से किसी एक को पूरा करना होगा। पहला, उस दल के द्वारा लोकसभा के कुल सीटों का दो प्रतिशत सीट कम से कम तीन विभिन्न राज्यों से हासिल की गई हो। दूसरा शर्त है विद्यार्थियों, लोकसभा या विधानसभा के चुनाव में चार राज्यों में उसे छह प्रतिशत वोट मिलने चाहिए। साथ ही लोकसभा की चार सीट भी होनी चाहिए।
समझ गए विद्यार्थियों, ये दोनों शर्तों का होना जरूरी नहीं है, बल्कि कोई एक शर्त भी पूरा हो जाए तो वो राष्ट्रीय दल कहला सकता है, या पहला शर्त या दूसरा शर्त। ठीक है विद्यार्थियों, हम और आगे बढ़ते हैं। आपके समक्ष है कि लोकतंत्र में सशक्त विपक्ष का होना अति आवश्यक है। लोकतंत्र में सशक्त विपक्ष का होना यानी एंटी पार्टी का होना अति आवश्यक है। इस कथन के पक्ष या विपक्ष में तर्क दीजिए। विद्यार्थियों, विपक्ष में मैं तर्क नहीं दूंगा, मैं पक्ष में ही तर्क दूंगा, क्योंकि लोकतंत्र में विपक्ष का होना ही जरूरी है, है ना। तो चलिए देखते हैं। विपक्ष यदि सशक्त यानी कि मजबूत होगा तो सरकार को निरंकुश होने का अवसर नहीं मिलेगा। जैसा कि विद्यार्थियों आप लोग सुनते आते थे, सुनते आ रहे हैं कि कोई राजा जो है वो निरंकुश था, है ना, वो किसी की नहीं सुनता था, अपनी करता था, जो मन में आता था। तो विद्यार्थियों, क्या आज के राजनेता ऐसा करें तो अच्छा होगा? नहीं होगा ना। इसका मतलब ये हुआ कि आज जो प्रजातांत्रिक व्यवस्था है इसमें कोई निरंकुश नहीं होना चाहिए। तो वही बात है कि विपक्ष यदि सशक्त होगा यानी मजबूत होगा तो सरकार को निरंकुश होने का अवसर नहीं मिलेगा। दूसरा विद्यार्थियों, विपक्ष भी जन सरोकार के मुद्दे उठाकर एक प्रकार से जनता के कल्याण का ही कार्य करती है। कहने का मतलब कि लोकतंत्र में पक्ष जरूरी है तो विपक्ष भी जरूरी है। तीसरा विद्यार्थियों, विपक्ष सत्तारूढ़ दल के काम काज पर नजर रखता है। हाँ, एक तथ्य जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण है वह यह कि विपक्ष को भी चाहिए कि वो रचनात्मक विरोध करे। हर बात का विरोध विकास में बाधक होता है, बिल्कुल बाधक होता है। हर चीज़ का सिर्फ विरोध ही नहीं होना चाहिए, बल्कि जो अच्छी चीज़ें हैं उसको सपोर्ट करना चाहिए, और जो लगे कि नहीं इस पे आलोचना की ज़रूरत है तो उस पे आलोचना जरूर होना चाहिए। ठीक है विद्यार्थियों, अब आगे बढ़ते हैं। भारत में बहुदलीय व्यवस्था को अपनाया गया है, क्या आपको इस व्यवस्था की कोई कमी नजर आती है? अपने उत्तर के पक्ष में तीन तर्क दीजिए। यानी कि आपको बताना है कुछ तर्क देते हुए, उन, उन तर्कों की संख्या कुल तीन होगी कि भारत में बहुदलीय व्यवस्था को जो अपनाया गया है क्या उसमें कोई कमी नज़र आती है? बिल्कुल कमी तो नज़र आती है। अब क्या-क्या कमी नज़र आती है उसका मैंने यहाँ उल्लेख किया है, आप देखिए। बहुदलीय व्यवस्था से केंद्र और राज्यों में गठबंधन की सरकारें बनती है जो प्रायः निर्बल और अस्थिर होती है। कहने का मतलब एक पार्टी की जब सरकार नहीं बनेगी, कई पार्टियां मिलकर जब सरकार बनाती है तो वैसी सरकार कमज़ोर सरकार होती है, अस्थिर होती है और सही निर्णय भी कई बार नहीं ले पाती है, तो इससे दिक्कत होता है जनता को।
आगे विद्यार्थियों, बहुदलीय व्यवस्था में अनुशासन की कमी परिलक्षित होती है, यानी कि लैक ऑफ डिसिप्लिन वहाँ देखने को मिलता है। तीसरा विद्यार्थियों, राजनीतिक दलों द्वारा गैर सिद्धांतवादी गठबंधन बनाया जाता है, जो कि किसी भी देश के विकास में बाधक सिद्ध होता है। बिल्कुल सही बात है कि ऐसा कोई गठबंधन हम बना लें जो कि पहले से सोचा विचारा हुआ ना हो, तो वैसी स्थिति में क्या होगा विद्यार्थियों, विकास में बाधा आएगी। ऐसी स्थिति में विकास में बाधा निश्चित रूप से आएगी। अब विद्यार्थियों, सबसे अंतिम सवाल हम लोग देखते हैं। सबसे अंतिम सवाल इस चैप्टर का, निर्वाचन आयोग यानी इलेक्शन कमीशन का काम निष्पक्ष चुनाव कराना है। लोकतंत्र में निष्पक्ष चुनाव के महत्व की चर्चा कीजिए। विद्यार्थियों, निष्पक्ष होना तो जीवन में बहुत जरूरी है। जीवन के हर क्षेत्र में यदि इंसान निष्पक्ष हो तो काम सही होता है। किसी भी क्षेत्र में, आप घर परिवार में भी देख लीजिए, आप निष्पक्ष होकर निर्णय लेंगे तो वही निर्णय सही होगा। यदि किसी पक्ष में आप झुक के दबाव में आकर के आप निर्णय लेंगे तो गलत होगा। तो निर्वाचन आयोग जो हमारे देश का है यानी इलेक्शन कमीशन, उसको निष्पक्ष चुनाव कराना है, है ना। तो लोकतंत्र में निष्पक्ष चुनाव के महत्व की हमें चर्चा करनी है। तो चलिए हम चर्चा करते हैं। निष्पक्ष चुनाव से लोकतंत्र के प्रति विश्वास बढ़ता है। विद्यार्थियों, आप जानते हैं कि हमारे देश में विभिन्न भाषा भाषी, जाति, वर्ण, संप्रदाय, लिंग, धर्म, है ना, नस्ल, मतलब यहाँ इतना सारा समूह है, इतनी सारी जातियाँ हैं, इतने सारे वर्ग हैं कि सबको खुश रखना बहुत मुश्किल है। तो फिर खुश रखने का एक ही उपाय है कि हम निष्पक्ष निर्णय लें और जो रिजल्ट आना है सो आएगा, है ना। तो निष्पक्ष चुनाव से क्या होता है, लोकतंत्र के प्रति विश्वास बढ़ता है। दूसरा है, निष्पक्ष चुनाव से ही हम सही जनप्रतिनिधि चुन सकते हैं। तीसरा है, निष्पक्ष चुनाव में ही देश की प्रगति निहित होती है। चौथा है, निष्पक्ष चुनाव के माध्यम से चुने गए हमारे जनप्रतिनिधि कहीं ज़्यादा जिम्मेदारी भाव से काम करेंगे। बिल्कुल। आगे विद्यार्थियों, इससे आदर्श समाज की परिकल्पना को बल मिलता है। अंतिम चीज़ तो यही ना है विद्यार्थियों कि हम एक आदर्श समाज बनाना चाहते हैं। तो आदर्श समाज बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें निष्पक्ष निर्णय लेने होंगे, है ना। तो सबसे पहला जो है, राजनीतिक निर्णय जो भी हैं वो निष्पक्ष होने ही चाहिए। तो विद्यार्थियों, आप समझ गए होंगे, इस चैप्टर के सभी प्रश्नों को मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास किया और इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। जोहार विद्यार्थियों, जय हिंद विद्यार्थियों।